नमस्कार दोस्तों, भगवान की बनाई हर चीज में कुछ खासियत होती है, लेकिन हम अपनी लाइफ में इतने बिजी हो गए हैं कि छोटी-छोटी ज़रूरी चीज़ों पर हमारा ध्यान जाता ही नहीं। उपयोगी चीज़ों की लिस्ट में आज हम आपके साथ एक ऐसे पौधे के बारे में बात करेंगे जो आपको किसी भी घर के आंगन में, दीवार पर, आसपास कहीं भी लगा हुआ मिल जाएगा। दोस्तों, आपने इस पौधे को नज़दीक से ज़रूर देखा होगा। इसे पर्सलेन या कुल्फा के नाम से जाना जाता है। कई लोग इसे जंगली पौधा समझकर नोच फेंकते हैं। ये पौधा कई तरह के न्यूट्रिशंस का भंडार है। कई लोगों को इसकी खासियत के बारे में पता ही नहीं। खाने में इसका टेस्ट जितना बेहतर होता है, उससे कई ज्यादा इसमें मौजूद न्यूट्रिशन इसे उपयोगी बनाते हैं। आज हम आपको इसके फायदे बताने जा रहे हैं, जिसको सुनकर आप इस पौधे को कभी फेंकेंगे नहीं और आप अपने उपयोग में इसे जरूर लाएंगे। इस पौधे में ओमेगा थ्री प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अभी तक आपको यही जानकारी होगी कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड मछली, अंडा और फिश ऑयल सप्लीमेंट में मिलता है। इससे दिमाग तेज होता है और हार्ट अटैक की संभावना भी कम होती है। ऐसे में अगर आप वेजिटेरियन हैं तो ओमेगा थ्री पाने के लिए ये आपका बेस्ट ऑप्शन रहेगा। दोस्तों, अब इसके फायदों के बारे में विस्तार से देख लेते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट का भंडार है। पर्सलेन में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट आपकी स्किन को जवान बनाए रखने में मदद करते हैं। साथ ही इसमें आपकी बॉडी में बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ जाती है। दोस्तों, यह कैल्शियम और मैग्नीशियम का खजाना है। इस पौधे को अपने डाइट में शामिल करने के बाद आपकी बॉडी में कैल्शियम और मैग्नीशियम की कभी कमी नहीं रहेगी। इसका मतलब ये है कि आपकी हड्डियां और दांत मजबूत रहेंगे। यह पोटेशियम का भी खजाना माना जाता है। इसकी पत्तियों में काफी मात्रा में पोटेशियम होता है। इस कारण इन पत्तियों को खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। दोस्तों, यह आयरन में बहुत ही अमीर माना जाता है क्योंकि इसकी पत्तियों में काफी आयरन होता है। ऐसे में वेजिटेरियन लोगों को मीट की जगह इससे ही आयरन मिल जाता है। तो आप आज से ही इन पत्तियों को खाना शुरू कीजिए। दोस्तों, ये बॉडी को हाइड्रेट रखता है। पर्सलैन में तिरानवे परसेंट इनमें पानी मौजूद होता है। इसका मतलब ये है कि इसकी पत्तियां खाने से आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी, मतलब आप हेल्दी रहेंगे और एनर्जेटिक बने रहेंगे। दोस्तों, आपको अच्छी नींद आएगी। पर्सनेल को अपनी डाइट में शामिल करने से आपको काफी अच्छी नींद आएगी। इसका कारण ये है कि इसमें मौजूद मेलाटोनिन ये आपकी बॉडी में नींद के लिए जिम्मेदार फंक्शन को रेगुलेट करता है, वो इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, तो आप अच्छी नींद भी ले सकते हैं। दोस्तों, आज से ही कुल्फा खाना शुरू कीजिए। कुल्फे की सब्जी बनाइए, कुल्फे की चटनी बना सकते हैं, कुल्फे को कड़ी में खा सकते हैं, किसी भी रूप में आप खा सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।